तो देखिए दोस्तों, अपने दिन की शुरुआत करिए कुछ इस तरह से। अपने छतों पे चावल डाल दीजिए और इस तरह पानी भर के डाल दीजिए पंछियों के लिए, ताकि अब क्या गर्मी का मौसम पड़ रहा है तो पानी की कमी हो जाती है, उन्हें पानी तलाश करना पड़ता है दूर दूर तक। तो इस तरह पानी रखें और थोड़ा सा चावल इस तरह से रोज़ आप भी डाला करिए। और कितने लोग रोज़ डालते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। तो दिन की शुरुआत कुछ इस तरह से करिए। नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ पूनम, स्वागत करती हूँ Didi Ki Recipe में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और
सबसे पहले दोस्तों टिप नंबर वन है कि यहाँ पे जो हम रील यानी धागे डब्बे में भर के रखते हैं ना, तो सारे इसमें खो जाते हैं और ढेर सारे धागे भी निकल जाते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, डबल साइडेड वाला टेप हमें ले लेना है, इस तरह से थोड़ा सा कट कर लेना है और इसकी दोनों साइडें निकाल लेना है। और जो धागा का मुंह खुला खुला सा है ना, उन धागों के मुँह पे चिपका चिपका के इस तरह से रखेंगे ना, तो ये बहुत बड़ा, बहुत अच्छा सा हमारा ऑर्गेनाइज़र यहाँ पे तैयार हो जाएगा। अभी इन सुइयों का क्या करना है, इसे भी हम ऑर्गेनाइज रखेंगे। तो इसे बीच में रख देंगे ढक्कन के इस तरह से। और ये जो डबल टेप है इसे लेना है फिर से और इन सुइयों पे हम चिपका देंगे। तो इससे क्या होगी, सुई हमारी खोएगी नहीं और रील भी बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज रहेगी। तो ये बहुत ही मस्त ऑर्गेनाइज़र हमारा बन के तैयार हो गया है। तो आपको ये टिप कैसी लगी ज़रूर बताइएगा और वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए। कितना प्यारा सा तैयार हो गया, अब हमारी रील कभी भी खोएगी नहीं। तो दूसरी टिप ये है हमारे दांतों के लिए। यहाँ पे एक चम्मच हमारा नमक लेना है किचन में का और एक चम्मच सरसों का तेल लेना है। और दांतों पे अगर मसाज करेंगे ना तो दांत के दर्द हमारे दूर रहेंगे। जो नमक से क्या होगा ना, कीड़े हमारे दांत के मर जाते हैं। बहुत ही दांत में अगर दर्द हो तो रिलीफ मिलता है। आप करके देखिएगा, ये मैंने खुद पे किया है। अब टिप नंबर तीन ये है कि सबसे पहले रोटी यहाँ पे देखिए ठंडी हो जाती है और जल्दी इसे कोई खाना पसंद नहीं करता है। तो क्या करना है, एक टिफ़िन लेना है और अच्छे से इसे बंद कर देना है। और यहाँ पे दूसरा मैंने अब कुकर लिया है, तो कुकर में मैंने थोड़ा सा पानी ऐड किया है। पानी बहुत कम ही लेना है ताकि गर्म होने में ज़्यादा टाइम ना लगे। और टिफ़िन हमें बंद लेना है, मतलब कि ढक्कन अच्छे से लगा रहना चाहिए। और ये थोड़ा सा छकछकाएगा, मतलब थोड़ी सी सांस इसमें भरेगी, उसके बाद ही हमें बंद कर देना, मतलब मामूली सी गैस हमें का गैस का इस्तेमाल करना है। और आप यहाँ पे देखिएगी कि रोटी हमारी नरम नरम सी गरम गरम तैयार हो गई। आप चाहो तो इसे ऐसे ही सब्जी के साथ खा सकते हैं, मतलब बच्चे नखड़ा नहीं करेंगे कि मुझे नहीं खाना ठंडी ठंडी रोटी। और यहाँ पे देखिए रोटी हमारी गर्मा गर्म तैयार हो गई है। और दूसरा मैं बात ये बता रही हूँ कि ढेर सारा जिसकी फैमिली बड़ी बड़ी होती है तो आटा हमें सानना पड़ता है, गूंथना पड़ता है, बहुत देर तक कलाइयाँ भी दुखने लगती हैं और सुबह जल्दी जल्दी खाना बनाना रहता है और आटे में बहुत सारा वक्त लग जाता है। तो सबसे पहले क्या करना है, आटों पे थोड़ा सा हमें गूंथ लेना है पानी डाल के। और इस तरह से अब हम क्या करेंगे, जब थोड़ा सा ये आटा इकट्ठा हो जाएगा ना तो अब हम पानी की छींटे मार देंगे कुछ इस तरह से। अब इसे छींटे पानी मारने से क्या होगा, ये फूल जाएगा। अब इसे हम ढक देंगे दस मिनट के लिए ताकि हम सब्ज़ी वगैरह कुछ कटिंग कर लें और तब तक ये हमारा आटा जब देखेंगे ना, आटा हमारा सेट हो जाएगा, यानी फूल जाएगा। तो दो मिनट के लिए इस पर थोड़ी सी हम मालिश करेंगे, यानी गूँथेंगे ना, तो हम देखेंगे कि हमारा आटा बहुत ही सॉफ्ट हो जाएगा। मतलब इसमें कोई मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और सॉफ्ट मुलायम सा आटा हमारा तैयार हो जाएगा। तो है ना ये मज़ेदार, बहुत ही टाइम बचता है और हाथों में दर्द भी नहीं होता है।
उठती रे उठती हो गली तू। जब हम मना करीले ना उहे करेली।
ये आटे गूँथने की ट्रिक आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। तो यहाँ पे फटाफट सी नरम नरम सी रोटियाँ तैयार हो जाएगी, ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं कितना सॉफ्ट सॉफ्ट सा आटा हमारा तैयार हो गया, झटपट सा।
तब का करी।
तो आपको ये सारे ट्रिक्स कैसे लगे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Bye bye.